सब सुख गाथा या सब्बे सत्ता Be All Happy Story या Be All Happy पद या गाथा या वर्सिस जब भी कोई अच्छे लोगों की सभा कहीं होती है पूरी दुनिया में तो सभा के अंतमें सब लोग सभी लोगों की मंगल कामना सभी लोगों के स्वास्ते की अच्छी कामना और पूरे प्राणियों की और पूरी दुनिया के जितने प्राणियों उनके सब के सुख की कामना के साथ मंगल कामना के साथ में उठते है इसका असर पड़ता है इसलिए जो परंपरा भगवान बुद्ध के अनुयाई या जानकार जो हैं वो जितनी भी सभाज अब होती है, तो सुरू में वो त्रिशरन और पंसील करते हैं, तीसरन और पंसील और बाद में सब बिसता करते हैं, सब सुख गाता करते हैं, वी अल हैपी जो सौंग है उसको गाते हैं, ये मन से गाया जाता है, अगर आपके मन में अच्छा ही नहीं है आपका मन सांत नहीं या सांत है या बीमार है तो फिर आप इसको ना गाईए क्योंकि अगर आप इसको बोलेंगे तो बात मन से नहीं आएगी तो सामने असर भी नहीं करेगी अगर सब के सुख की मंगल कामना करनी है तो सब का सुख आपका मंगल में भी मन के अंदर भी होना चाहिए खाली वचन में ही नहीं होना चाहिए क्या है ये सब्बे सत्ता सुखी हुन्तू सब्बे माने सब सत्ता माने होता है प्राणी एक्जिस्टेंस यानि सब्बे सत्ता सुखी हुन्तू हुन्तू माने हो और सुखी माने सुख खेमिनो चै का मतलब और है सब्बे हों तू यानि सब हों चै माने और खेमिनो जो का मतलब है खेम से बनाए खेम का मतलब है सांथ हों और खेमिन माने होता है सुख पूर्वक रहना और खेमिनो माने सुख पूर्वक रहने वाले यानि सभी सुखfund पुरवक रहें सब हो जाएं सुखपुरवक रहें सब्वे बद्दानी पशंतू ये जो बद्दानी सब्द है कहिई जे एक इसको भधण्पराणी लिया गया है तसल क्या पाली में आधा रहता होता नहीं इसलatan ये संस्काइच सब्द है भद्ध से बनाएं भद्धानी सब्वे भद्धानी पसंतु सब्वे भद्धानी का मतलब है सब हो भद्धानी माने भद्ध माने होता है कल्यान लाबकारी यानि सभी लाबकारी यो कल्यानी हो वो पसंतु माने हो दिखाई दें पसंत माने देखना होता है यानि सब देखने देखने लायक हो, देखा जाए सबको कि सारे लाबकारियों, सभी सुखियों, कल्यानी हो मा कंची दुख मा गमा मा कंची मा कंची का मतलब है मा माने होता है मत यानि डू नौट मा माने होता है नहीं या मत तो नहीं हो, क्या कंची का मतलब मा गमा का मतलब है दुख नहीं हो आगमन यानि किसी को भी दुख का आगमन ना हो किसी को भी कोई दुख ना हो तो इसको हम पढ़ेंगे इस तरह से सब्बे सत्ता सुखी होंतू सब्बे होंतू चै खेमिनू सब्बे भद्दानी पसंतू मा तंची दुख मा गमा तीन वार इसको पढ़ेंगे एक वार मन से एक वार बचन से और एक वार करम से फिर बाद में साधू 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 कहके उठेंगे तीन वार साधू साधू का मतलब है ऐसा ही हो बहुत बढ़िया ऐसा ही हो बहुत बढ़िया ऐसा ही हो बहुत बढ़िया धन्यवाद करी हैं आप अपने फेस्बुक पे अपने पेज पे अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप यूटूब पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलक की है धन्यवाद कर दांशरनंग गच्छामी दांवंशरनंग गच्छामी संखंशरनंग गच्छामी दांशरनंग गच्छामी दांवंशरनंग गच्छामी संखंशरनंग गच्छामी दांवंशरनंग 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 गच्छामी दांवंश